नमस्कार, स्वागत है आपका Adarsh Bharat TV में। मैं हूं आपके साथ चंदा यादव। खबरों की शुरुआत करते हैं। इन दिनों ग्राम PANCHAYATCHUNAV का दौर चल रहा है। ऐसे में हर प्रत्याशी जनता को लुभाने की कोशिश कर रही है। ग्राम पंचायत जलालपुर के मुखिया प्रत्याशी प्रतिनिधि राकेश सिंह अपनी धर्मपत्नी श्रीमती एकता देवी मुखिया प्रत्याशी के पक्ष में जलालपुर पंचायत के सभी मतदाताओं से एक भावनात्मक अपील करते हुए नजर आए हैं। राकेश सिंह ने कहा, वे लगातार 15 सालों से जलालपुर पंचायत की राजनीति में सक्रिय हैं, लगातार जनता की सेवा भी कर रहे। ऐसे में उम्मीद करते हैं कि जनता उनकी धर्मपत्नी को ही अपना कीमती वोट देकर विजय बनाएगी, ताकि आने वाले समय में वह पंचायत को और।
जलालपुर पंचायत के तमाम सम्मानित जनता जनार्दन और नौजवान साथियों से मैं अपील करता हूं कि लगातार मैं अपील राकेश सिंह मेरे बड़े भाई रमेश सिंह आप सभी के बीच एक बेहतर समन्वय स्थापित करके हम लोग चलने का काम किया है। प्रत्येक साल की भांति इस साल भी पंचायत का चुनाव बहुत करीब है और महिला आरक्षित सीट होने के नाते हमारी धर्मपत्नी श्रीमती एकता देवी जलालपुर पंचायत के मुखिया पद पर चुनाव लड़ रही है, जिनका चुनाव चिन्ह मोतियों का माला चुनाव आयोग के तरफ से मिला है। मैं राकेश सिंह आप सभी जलालपुर के जनता से निवेदन करता हूं कि मेरे पास जो भी साधन सुविधा उपलब्ध है या था, उसको लेकर सदैव आपके बीच बना रहा हूं। आपने सबको देखा, सबको परखा और जो भी पंचायत के लोग मुखिया बने आपके आशीर्वाद से बने, मैं भी उन्हीं की तरफ आपके बीच अपना भागीदारी सुनिश्चित करते आ रहा हूं। जलालपुर पंचायत के सभी सामान्य जनता से मैं अपील करता हूं कि मेरे व्यवहार विचार को देखते हुए, रमेश सिंह के व्यवहार विचार को देखते हुए आप लोग एक बार मुझे भी सेवा का मौका दीजिए। निश्चित तौर पर आप सभी को विश्वास दिलाता हूं कि मैं बेहतर काम करूंगा, ईमानदारी से काम करूंगा। पंचायत के हर तबके के लोग को सम्मान के साथ लेकर चलने का काम करूंगा। किसी भी तरह का परेशानी, दिक्कत, समस्या आपके ऊपर नहीं आने दूंगा।
मुझे उम्मीद है, इसी उम्मीद पर लगातार मैं पंद्रह सालों से मुखिया का चुनाव लड़ रहा हूँ और जो भी मेरे पास व्यवस्था है उस व्यवस्था के साथ आपके बीच अपनी भागीदारी सुनिश्चित करते आ रहा हूँ। इस लोकतंत्र के महापर्व में जनता ही मालिक होती है। इस लोकतंत्र के महापर्व में जनता ही मालिक होती है और मेरे भाग्य का फैसला करने वाले आप लोग हैं। आप लोग से मुझे उम्मीद है, आप लोग पर मुझे विश्वास है, चूँकि अब यह मेरा अंतिम चुनाव है। इसके बाद जनगणना होने के बाद यह सीट किस जाति विशेष को जाएगा यह तो मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन संवैधानिक तरीके से जिस व्यक्ति का आरक्षण होगा या आरक्षण रोस्टर में जाएगा वही व्यक्ति इस पंचायत से चुनाव लड़ेगा। मैं तो अब दोबारा चुनाव नहीं लड़ पाऊंगा। मेरे एक सपना था कि मैं अपने गांव को एक आदर्श पंचायत बनाने का सपना अधूरा रह जाएगा, लेकिन इस बार अंतिम क्षण है और मैं आपके बीच हूँ। और हमारी धर्मपत्नी श्रीमती एकता देवी चुनाव लड़ रही है। मैं आप सभी से आशा ही नहीं बल्कि पूरा विश्वास रखता हूं कि हमारे पंद्रह साल के सेवा को देखते हुए आप जरूर विचार करेंगे और श्रीमती एकता देवी को अपना आशीर्वाद देकर सेवा का मौका देंगे। धन्यवाद।
इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। और भी खबरों के लिए आप बने रहिए Adarsh Bharat TV के साथ। नमस्कार।